बुकारो के ओर्थो डिपार्टमेंट के डॉक्टर ने एक महिला मरीज पर बैसाखी से हमला कर दिया इस हमले में महिला के सिर पर गंभीर चोटे आई है मामला बुकारो सदर अस्पताल का है जहां इलाज कराने आई महिला को जब डॉक्टर के कमरे में अंदर जाने को कहा गया तो उसी वक्त लगभग मरीजों की और भीड भी डॉक्टर के चैंबर में घुज गए डॉक्टर भीड को देखकर अपना आपा खो दिया और बैसाखी उठाकर महिला पर हमला कर दिया जिससे महिला के सर पर काफी चोट आई है इसके बाद बाहर निकले हैं तो इसके बाहर निकले हैं एक था तो था और आप भुषा दिया था तक आप लोग मरी नंबर लिए हुए थे अभी मैं उपर में आइसु के तरफ में वाड में राउंड पे था उपर से लोट के जब मैं अपने चेमबर में आया मैं अस्पताल में वाड में राउंड पे था लेकिन मैं जब उपर से उधर के अपने नीचे चेमबर में आया तो मेरे को लोगों ने सुचना दिया कि OPD No.2 के पास बहुँ जादा हला हंगामा हो रहा है यहां पे आके देखा तो लोगों की भीर लगी हुई थी और लोगों की बीच में इस तरह की चर्चा हो रही थी कि डॉक्टर साहब के द्वारा किसी मरीज को पिटा गिया तो मैंने फिर गार्ड से भी पूछा कि भाई आखर यहां पे क्या हुआ तुन्हों ने यही कहा कि एक बार मेरे को धक्का देते हुए बहुत सारे मरीज भीतर में घूस गया और वसी सिती में शायद डॉक्टर साहब ने धक्का मुक्य करी जिसके कारण से किसी महिला के सीर पे चोट लगी है उसको सबसे पहले मैंने प्रात्मी कुप्चार करके उसको बिठाया और उसके वाद फिर वहां पे जितने भी मरीज के परजन थे उनको हम लोग और भी जो करना है तो ऐसा भी हो सकता है कि चुकि और तो पेडिक चल रहा था तो हो सकता हुआ वह साथ को दिव्यांग बैखती होगा कि जिसके हाथ में चड़ी होगी तो में भी ऐसा हो सकता है लेकिन यह तो डॉक्टर साहब से पूछने पे और जो वहां पे प्रतक्ष दर्शित है चाहे वो गार्ड हो या फिर और जो दिश्रे मरेज हो आगे जी आगे के लिए इसमें सबसे पहले यह है कि डॉक्टर साहब का भी मंतब्य हम लोग लेंगे और साती साथ जिस मरीज को चोट लगी है उसका भी मंतब्य लेंगे वहां फिर जो ऑन डूटी गार्ड था तीनो गटना की सूचना सीटी थाना पुलिस को दी गई मौकी पर पहुंची पुलिस ने इस्तिती को नियंत्रन में किया पुलिस अधीकारी ने बताया कि भीड को हटाने के दौरान महिला गिर गई जिससे वक गंभीर रूप से घायल हो गई जबकि महिला ने चिकित्सक पर नगा लिए लोग जो रहा है तो लोग आए देखे लिए तो लगा हुआ है तो इसे में वह लगा गिर वे चोपि अब पुलिस क्या करें लाइब इंडिया हरपल के लिए बुकारो से दिनेश पांडे की रिपोर्ट